सभी विद्यार्थियों को मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम लोग सीखेंगे शेषफल प्रमेय remaindertheorem का पार्ट नंबर आठ। तो पहला नंबर क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। यदि किसी संख्या को 136 से भाग देने पर शेषफल 36 प्राप्त होता है तो उसी संख्या को यदि 17 से भाग दे तो शेषफल क्या प्राप्त होगा। मान लेते हैं एक संख्या है x, अगर x को 136 से भाग दिया जाता है तो शेषफल 36 प्राप्त होता है। अब इसी संख्या को अगर 17 से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या प्राप्त होगा? तो इसी संख्या के शेषफल को 17 से भाग देंगे विद्यार्थी, तो जो इसका शेषफल होगा 17 दूनी चौंतीस, शेषफल दो प्राप्त होगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। यदि किसी संख्या को एक सौ छप्पन से भाग देने पर 29 शेष बचते हैं, उसी संख्या को 13 से भाग देने पर शेषफल क्या प्राप्त होगा? यानी किसी संख्या को एक सौ छप्पन से भाग देते हैं तो शेषफल 29 प्राप्त होता है। अब उसी संख्या को 13 से भाग दें तो शेषफल क्या होगा? तो इसी संख्या को शेषफल को 13 से भाग देंगे तो 13 दूनी 26 हो जाएगा, शेषफल आपका तीन प्राप्त होगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। किसी संख्या को 6 से विभक्त करने पर शेषफल तीन प्राप्त होता है, उसी संख्या के वर्ग को 6 से विभक्त करने पर शेषफल क्या बचेगा? यानी किसी संख्या को 6 से भाग देते हैं तो शेषफल तीन प्राप्त होता है। अब इसी संख्या के वर्ग को, अब इस संख्या को अगर वर्ग करेंगे तो शेषफल भी वर्ग के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा। संख्या के वर्ग को अगर हम 6 से विभाजित करेंगे तो शेषफल क्या होगा? तीन के स्क्वायर नौ को अगर 6 से विभक्त करेंगे तो इसका जो शेषफल बचेगा तीन बचेगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे। किसी संख्या n को चार से भाग देने पर शेषफल तीन प्राप्त होता है, संख्या टू एन को चार से भाग देने पर शेषफल क्या प्राप्त होगा? N को अगर चार से भाग देते हैं तो शेषफल तीन प्राप्त होता है। अब टू एन बोलता है, इसमें डबल कर दिया है टू एन, तो इसका शेषफल को भी हम डबल कर देंगे और इसको अगर चार से भाग देंगे तो शेषफल जो हमारा प्राप्त होगा, ये छः को अगर चार से विभक्त कर देंगे तो चार एकम चार, शेषफल क्या प्राप्त हो जाएगा दो। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच, सभी विद्यार्थी ध्यान देंगे। एक संख्या को तेरह से विभक्त करने पर एक शेष बचता है, यदि भागफल को पाँच से भाग दे तो तीन शेष बचता है। यदि इस संख्या को पैंसठ से भाग दे तो शेषफल क्या प्राप्त होगा? तो तेरह से एक संख्या को हम भाग दे देते हैं तो तेरह से एक संख्या को भाग देंगे तो शेषफल एक प्राप्त होगा, भागफल बाई प्राप्त होगा। भागफल को अगर पाँच से भाग देते हैं तो शेषफल तीन बचता है। अब बोलता है यही संख्या को यदि पैंसठ से भाग दे तो शेषफल क्या प्राप्त होगा? तो सबसे पहले हम x का मान ज्ञात कर लेते हैं। तो पाँच एकम पाँच और तीन हो जाएगा आठ, यानी बाई का मान आठ हो जाएगा। तेरह आठ एक सौ चार होगा और एक जोड़ देंगे एक सौ पाँच, यानी एक्स का जो मान होगा एक सौ पाँच होगा। यही संख्या हो जाएगा एक सौ पाँच। यही एक सौ पाँच संख्या को यदि पैंसठ से डिवाइड करेंगे तो शेषफल कितना प्राप्त होगा? चालीस। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स को सभी विद्यार्थी ध्यान से समझेंगे। यदि किसी संख्या को पाँच से विभक्त करते हैं और तीन से भाग देते हैं तो शेषफल तीन से विभक्त करते हैं तो शेषफल दो और एक प्राप्त होता है, तो वह संख्या क्या है? तो हम यहाँ पर एक मान लेते हैं। तीन एकम तीन और एक चार हो जाएगा, बाई का मान चार हो जाएगा। एक्स का मान पता करना है तो पाँच चौबीस हो जाएगा और दो बाईस हो जाएगा, यानी जो वह संख्या होगा विद्यार्थी वह संख्या हमारा बाईस होगा। ये किसी संख्या को चार से भाग देने पर शेषफल दो प्राप्त होता है, इससे प्राप्त भागफल को पाँच से भाग देने पर शेषफल तीन प्राप्त होता है। इस प्रकार प्राप्त भागफल को छः से भाग देने पर शेषफल पाँच प्राप्त होता है। यदि अंतिम भागफल सात हो तो वह संख्या क्या है? तो ध्यान देंगे सभी विद्यार्थी इस क्वेश्चन को बहुत शानदार तरीका से आपको हम बताने वाले हैं। सबसे पहला जो आपको संख्या निकालना वह संख्या को एक्स मानिए। चार से भाग देने पर शेषफल दो प्राप्त होता है। अब इसे प्राप्त भागफल को पाँच से भाग देने पर शेषफल तीन प्राप्त होता है। अब इससे प्राप्त भागफल को छः से भाग देने पर शेषफल पाँच प्राप्त होता है। यदि अंतिम भागफल सात हो तो वह संख्या बताइए। तो ध्यान देंगे सबसे पहले जेड का मान हम लोग आसानी तरीके से निकाल लेते हैं कि जेड का मान क्या होगा। तो सात छः का बयालीस और पाँच हो जाएगा यहाँ पर सैंतालीस, यानी वाई का मान पता कर लेते हैं। पाँच गुना सैंतालीस प्लस तीन करेंगे तो इसका मान होगा दो सौ अड़तीस, दो सौ अड़तीस। अब x का मान पता कर लेते हैं जो हमारा संख्या है, चार गुना दो सौ अड़तीस प्लस दो करेंगे तो जो x का मान होगा नौ सौ चौवन होगा। यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा, जो हमारा इस क्वेश्चन का जो संख्या होगा नौ सौ चौवन होगा।
एक संख्या को क्रमशः नौ ग्यारह तेरह से विभक्त करने पर क्रमशः आठ नौ आठ शेष बचते हैं। यदि विभाजकों के क्रम को उलट दिया जाए तो शेषफल क्या बचेगा? तो सबसे पहले विद्यार्थी हम संख्या ज्ञात करते हैं। तीन बार डिवाइड किया जाता है तो तीन कॉलम बना लेंगे। पहला संख्या जो हमारा होगा एक्स होगा, भागफल दूसरा वाई होगा, तीसरा आपका जेड होगा। नौ से पहले भाग दे रहे हैं, फिर ग्यारह से भाग दे रहे हैं तो तेरह से भाग दे रहे हैं। शेषफल क्या बच रहा है? पहले से अगर भाग देते हैं तो आठ बचता है, दूसरा से भाग देते हैं तो नौ बचता है, तीसरा से भाग देते हैं तो आठ बचता है और यहाँ पर एक मान लेंगे। जेड का मान पता करने के लिए तेरह गुना एक प्लस आठ करेंगे, का मान हो जाएगा इक्कीस। बाई का मान पता करने के लिए ग्यारह गुना इक्कीस प्लस नौ कर लेंगे तो बाई का मान हो जाएगा दो सौ चालीस। एक्स का मान पता करने के लिए जो हमारा संख्या है नौ गुना दो सौ चालीस प्लस आठ कर लेंगे तो जो संख्या होगा इक्कीस और अड़सठ। यानी विद्यार्थी जो हमारा संख्या हो गया इक्कीस और अड़सठ, इसी संख्या को विभाजकों के क्रम को उलट के डिवाइड करने पर शेषफल क्या होगा? इसका मतलब पहले नौ ग्यारह तेरह से भाग दे रहे थे, अब आपको भाग देना है तेरह ग्यारह नौ से, तेरह ग्यारह नौ से। अब तेरह से इक्कीस सौ अड़सठ को विभाजित करेंगे तो एक सौ छियासठ बार में डिवाइड लगेगा, शेषफल दस बच जाएगा। ग्यारह से एक सौ छियासठ को डिवाइड करेंगे तो पंद्रह बार में डिवाइड होगा, शेषफल एक बच जाएगा। और नौ से अगर पंद्रह को डिवाइड करेंगे तो एक बार में डिवाइड लगेगा, शेषफल छः बच जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो फाइनल आंसर होगा दस, एक और छः, यानी विभाजकों के क्रम को उलट के अगर भाग देंगे तो इस क्वेश्चन का जो फाइनल आंसर होगा दस एक छः। उम्मीद है सभी विद्यार्थियों को समझ में आया होगा। धन्यवाद।